सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं प्यारे बच्चों आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। आप सभी को बता दें कि SSC GD कांस्टेबल 2025 की उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी vacancy के लिए एग्जामिनेशन डेट फाइनल हो चुकी है। पूरी एकदम रियल ऑथेंटिक जानकारी आप सभी को मिलने वाली है, तो आपको अभी से अपनी तैयारी में जुट जाना है, क्योंकि आप सभी के पास एक बेहतरीन मौका है। क्योंकि आप सभी को अभी से ये क्लियर हो गया है कि भाई हमारी एग्जामिनेशन डेट कब है, तो इसी के अकॉर्डिंग अपनी जो भी स्ट्रेटजी आपको रखनी है, जिस तरीके से तैयारी करनी है, अच्छे तरीके से तैयारी करिए ताकि इस बार आपकी एक सीट कंफर्म हो पाए। पूरी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट आपको रेगुलर मिलती रहे। एक बात आप सभी को हमेशा ध्यान रखनी है कि जब आपकी नौकरी हो जाएगी तो खुद से आपको कनेक्ट रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन बहुत सारी छोटी छोटी इंफॉर्मेशन आती रहती है जिसके लिए हमें कनेक्ट रहना जरूरी है, तो आप कनेक्टेड रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं और ध्यान से देख रहे हैं ना, हंड्रेड परसेंट करेक्ट इंफॉर्मेशन रहने वाली है, तो बिल्कुल भी इग्नोर मत करना। सबसे पहले अगर आप देखेंगे एसएससी की वेबसाइट पर जाके देखेंगे, ऑफिशियल कैलेंडर में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे जीडी कांस्टेबल जो आपकी भर्ती है 2025 वाली, इसमें बताया गया है। अगर यहाँ पे डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट देखेंगे तो 27/8/2024 बताया गया है, जबकि आप सभी को पता है कि ये कब जारी हुआ था, आपका 5 सितंबर को जारी हुआ था, 5/9 को। और इसकी जो last date है वो क्या है, 5/10/2024। तो ये कौन सी डेट हो गई है, ये हो गई है 14/10/2024। तो इसमें थोड़ा सा चेंज हुआ था कि थोड़ी सी डिले आप सभी का ये जो नोटिफिकेशन था वो रिलीज हुआ था। अब यहाँ पे जो बात आती है वो आती है मेन मंथ ऑफ एग्जामिनेशन। यहाँ पे केवल दे रखा है कि आपका जो एग्जामिनेशन है वो जनवरी फरवरी 2025 में होगा। ये इसलिए जरूरी है क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग आपका जो एज क्राइटेरिया होता है बच्चों वो काउंट किया जाता है, और इसी की वजह से ये पूरा जो मेन चीज डिपेंड करती है कि जिस मंथ में आपका एग्जामिनेशन होगा उसी के अकॉर्डिंग एज क्राइटेरिया आपका रहेगा। इसीलिए आप सभी को पता है कि 1 जनवरी से आपकी उम्र की गणना की गई है 2025 से। अगर ये एग्जामिनेशन आप सभी का होता, मान के चलो कि दिसंबर 2024 से लेकर जनवरी 2025 तक चलता, तो फिर आप ये मान लो कि आपकी एग्जामिनेशन जो एज क्राइटेरिया है जिससे आपका क्रूशियल डेट आप कह सकते हैं, एज की क्रूशियल डेट वो चेंज हो जाती है और हो सकता है शायद वो फिर 1 अगस्त रहती, तो इसका काफी प्रभाव पड़ता है। अब यहाँ पे आपको ये चीज तो क्लियर आ गई कि हमारा जो एग्जामिनेशन है वो कब होगा, जनवरी फरवरी 2025 में हमारा एग्जामिनेशन होना है। अब ये तो बहुत पहले पता चल गई, हमने कौन सी नई बात बता दी, हमें तो आपको डेट बतानी है, एग्जैक्ट डेट। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब आप सभी को पता है कि रिसेंटली यहाँ पे आरआरबी की जो एग्जामिनेशन डेट है वो यहाँ पे जारी हो चुकी है। आरआरबी की एग्जामिनेशन डेट में सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट जो चीज है वो है आपके काम की कांस्टेबल की डेट। आप सभी को बता दें कि ये जो नोटिस मैं आपको दिखा रहा हूँ वो अनऑफिशियल है, जो दूसरा नोटिस जारी हुआ है वो ऑफिशियल है, उसमें कांस्टेबल की डेट जारी नहीं हुई है, लेकिन एग्जैक्ट जो डेट रहने वाली है कांस्टेबल की भी यही रहने वाली है। अगर आपने आरपीएफ कांस्टेबल का भी फॉर्म भरा है तो यही डेट आपको देखने के लिए मिलेंगी। जिसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें बताया गया है 8 जनवरी 2025 से एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे एग्जामिनेशन खत्म कब होगा, 7 मार्च 2025। लेकिन इसके बीच में आपको एक बहुत बड़ा गैप देखने के लिए मिलेगा, उस गैप को ही समझना है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे पहले एग्जामिनेशन होगा 8 जनवरी से लेकर 10 जनवरी 2025, फिर एग्जामिनेशन होगा 15 जनवरी 2025 से लेकर 17 जनवरी 2025, फिर एग्जामिनेशन होगा 27 जनवरी को, और उसके बाद जो एग्जामिनेशन होगा वो होगा 3 मार्च 2025। तो यहाँ पे आप देखिए कितना गैप आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ये आपको समझ में आ जाएगा। अभी 27 जनवरी को एग्जामिनेशन होगा और फिर कब हो रहा है, 3 मार्च 2025 को, ठीक है। इतना जो बीच में गैप है ये 28 जनवरी और ये 2 मार्च, ये इतना गैप है। और ये जो गैप है ना, यही आपकी SSC GD की डेट्स हैं। SSC GD 2025 की जो एग्जामिनेशन डेट है वो यही है, क्योंकि एक साथ दो बड़े एग्जामिनेशन कभी भी नहीं चलेंगे। सेंट्रल लेवल के एग्जामिनेशन है, आरआरबी भी जानता है, एसएससी भी जानता है, तो इन्होंने आपस में कोऑर्डिनेट किया होगा, उसके अकॉर्डिंग एग्जामिनेशन डेट यहाँ पे डिसाइड हुई है। और सेम क्राइटेरिया वाली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की वैकेंसी है, क्योंकि कांस्टेबल के लिए यहाँ पे भी टेंथ पास है और SSC GD में भी टेंथ पास है, तो सेम बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया है, तो इस वजह से एक साथ दोनों एग्जामिनेशन को क्लैश नहीं किया जा सकता। इसी की वजह से यहाँ पे इतना बड़ा बीच में आपको गैप देखने के लिए मिल रहा है। और वहां पे भी आपको पहले से ही क्लियर है कि एग्जामिनेशन के लिए बोला गया है कि जनवरी फरवरी 2025 में एग्जामिनेशन होना है, तो यहाँ पे जो आपकी डेट निकल के आती है वो 28 जनवरी से 2 मार्च 2025 आपकी जो डेट है वो बेटा निकल के आती है। अब इसमें ऐसा हो सकता है कि 28 जनवरी से स्टार्ट ना होके 29 जनवरी से हो जाए या फिर 30 जनवरी से हो जाए, और मुझे लगता है कि एक या दो दिन आगे पीछे हो जाने से आप पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि एग्जैक्ट डेट लगभग आपके हाथ में आ चुकी है कि इन डेट से हमारा एग्जामिनेशन होने वाला है। तो अब जो है बिगुल बच चुका है, आपको तैयारी करनी है बेटा बहुत सीरियस होके, और इस बार हर हाल में एक सीट ऑफिशियल आएगा तब हम तैयारी करेंगे। अगर बेटा ये डेट्स नहीं होती तो मैं आपको कभी भी नहीं बताता, लेकिन आप इस चीज को खुद अपना कॉमन सेंस यूज करके लगा सकते हैं, क्योंकि जिस बच्चे को भर्ती चाहिए, जिस बच्चे को सिलेक्शन चाहिए, वो अभी से सीरियस होकर तैयारी करेगा तभी जाके सिलेक्शन होगा। आप अगर सोच रहे हैं कि एग्जामिनेशन डेट आ जाएंगी फिर तैयारी करूंगा तो बहुत देर हो जाएगी। और ये जो डेट्स हैं वही आपको ऑफिशियल भी देखने के लिए मिलेंगी बहुत ही जल्दी एसएससी की वेबसाइट पे। जब डेट्स आपकी अनाउंस होंगी तो लगभग यही डेट आपको एक्यूरेट देखने के लिए मिलेंगी। तो बेटा तैयारी में जुटे रहिए।